दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का माकदर्शन फार सिविल सर्विसेज में मैं अनराक्ष उत्री दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखेंगे महत्वपोर्ण बिलोम सब्द का भाग एक यह वीडियो विशेज रूप से लोग सेवा आयोग प्रयाग राज द्वारा आयोजित आरो एरो परिच्छा यानि की समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी तथा PCS मुख्य परिच्छा के सामान हिंदिखंड के सासाद TET परिच्छा जो है सिक्षक पातरता परिच्छा तथा हाई कोड द्वारा आयोजित समिक्षा धिकारी परिच्छा के लिए विशेज रूप से उपियोगी है तो आएए शुरू करते हैं हाँ दोस्तों एक बात और विलोम सब्द को अगर जो आप बहुत अच्छे से तयार करते हैं तो इसमें आपको पूरे अंक मिल सकते हैं इसका सामान निसा सुत्र ये है कि विलोम सब्द आप सटीक लिखिए इसको एक उधारा द्वारा ऐसे समझ सकते हैं जैसे दिन का विलोम रात होता है आप सभी जानते हैं लेकिन इसको आप अगर रात्रे लिखते हैं दिन के विलोम के रूप में रात्रे लिखते हैं तो वो गलत हो जाएगा ऐसा इसलिए क्योंकि रात्रे एक तत्सम सब्द है और दिन जो है वो तत्सम सब्द नहीं है जबकि वो तद्भो सब्द है तो इस प्रकार जब आपसे पूछे दिवा जो दिन का तद्शम सब्द है तो दिवा का अगर जो विलोम पूछता है तो आप इसको रात्र लिखेंगे ठीक इसी प्रकार से जैसे अगर जो आपसे कपूत का विलोम पूछा जाता है तो कपूत का विलो के रूप में आप सुपुत्र लिखेंगे ये सटीक जो सटीक बिलोम सब्द कहने का मतलब था मेरा यही था इससे आप इसमें पूरे अंग पा सकते हैं तो आएए अब शुरू करते रहे हैं महतवपूर्ण बिलोम सब्द का भाग 1 पहला है पहला जो सब्द है वन, वन का विलोम होता है मरू, याद रखेगा, वन का अर्थ होता है जंगल, और मरू का अर्थ मरूस्थल से लिया जाता है, जहां पे कुछ नहीं उखता है, तो वन का विलोम मरू है, संधी का विलोम सब्द विग्रह होता है, अग्य, अग्य मतलब जो कुछ नहीं जानता ह और विग्य सब कुछ जानने वाला तो अग्य का विलोम विग्य हो जाएगा संकीड जो संकुचित विचार वाला होता है वो संकीड होता है इसका विलोम होता है विस्तिण एक सब्द है देखिए छर छर का विलोम अक्षर गौरो सब्द का विलोम क्या होगा गौरो इसका विलोम है लागव अभिग्य एक सब्द अभिग्य आता है कई बार परिच्छाओं में पूछा गया है ये बहुत कन्फ्यूजिंग है अभिग्य का विलोम अनभिग्य होता है आप इसको ध्यान से देखिएगा अभिग्य का विलोम सब्द है अनभिग्य और दूसरा एक संधी हम पहले देख चुते हैं ये दोहरा गया है देखें संधी का विलोम विग्र होता है समास का जो विलोम है वो ब्यास समास का विलोम सब्द ब्यास होता है एक सब्द आता है इंपार्टेंट है देखिए वैभो का विलोम पराभो बिलूप्त बिलूप्त का विलोम है प्रकट लूप्त या बिलूप्त का एक अन्य जो बिलोम सब्द है वो है व्यक्त व्यक्त बिलूप्त का व्यक्त भी होता है आप इसको ध्यान देजेगा ऐसे बिलुप्त को इसका विलोम परकट के रूप में भी आप बता सकते हैं अगला है कई बार परिछाओं में पूछा है कुसुम कुसुम मने कोमल होता है और वज्र कठोर तो कुसुम पुस्प का भी परियावाची है फूल का लेकिन कुसुम का जो विलोम सब्द होगा वो है वज्र चुस्त का विलोम सब्द होता है सुस्त चुस्त यानि की एक्टिव और सुस्त मतलब लेजी active यानि सक्री जो होता है वो चुस्त है कई हमारे साथियोंने चुस्त को अपने ढंग से जो व्याख्या की थी उसमें उन्होंने चुस्त का विलोम ढीला लिखा था लेकिन वो सही नहीं होगा चुष्ट का सुष्ट ही होगा वीरान का विलोम सब्द आबाद है संपत्ति का विपत्ति विभक्त विभक्त मने अलग हुआ और संयुक्त मतलब जुड़ा हुआ तो विभक्त का विलोम होगा संयुक्त निर्जल निर्जल का विलोम सब्द आप दे सकते हैं सजल है निर्जल का जो विलोम है वो सजल है सुदूर का विलोम सन्निकट और स्वप्न का विलोम है जागराण इसके अलावा जो रिक्त है एक सब्द आता है रिक्त इसका अर्थ होता है खाली रिक्त का अर्थ है पूर, यानि पूरा या भरा हुगा, तो रिक्त का विलोम पूरा होता है, तरल का ठोस है, सघन, सघन मतलब घना बहुत होता है, और बिरल, बिरला, थोड़ा सा अलग-अलग, तो सघन का विलोम सब्द बिरल होगा, सहयोगी का प्रतियोगी है, एक होता है सहयोगी, सहयोगी का विलोम, प्रतियोगी होगा, असीम, असीम और ससीम, असीम जिसकी सीमाएं नहों और ससीम जो सीमाओं में बधा हुआ हो, तो असीम का विलोम ससीम होगा, स्रिष्टी, स्रिष्टी का विलोम सब्द है, प्रलय, इसी प्रकार से हरस्व और इसका विलोम होत ठीगना लंबा का नाटा बाउना या ठीगना आप कुछ भी दे सकते हैं लेकिन लंबा का जो सटीक विलोम सब्द है वो है ठीगना आगामी आने वाला विगत जो बीत गया है तो आगामी का विलोम सब्द विगत है उन्मूलन मतलब समाप्त करना और रोपड मतलब फिर से ल काम में का विलोम नागर हो जाएगा जो की नागर का अर्थ होता है नगर से संबंदित यथार्थ का विलोम यथार्थ और आदर्ष यथार्थ है जो वास्तविक रूप से है आदर्ष जो है जिसकी कल्पना की जाती है यानि कि यथार्थ का विलोम आदर्ष हो जाएगा वास वास्तविक या इसे आप कालपनिक के रूप में भी बता सकते हैं वास्तविक का विलोम वास्तविक या कालपनिक अतल का विलोम वितल है निर्मल का मलिन है विधी विधी का विलोम निसेध है आप इसको ध्यान देजेगा इस पर इंपर्टेंट है विधी का विलोम सब्द न बदनामी यानि कुख्याती तो बदनामी का विलोम सोहरत होगा उसी भाषा में लिखिए तो और सटीक इसको माना जाएगा सुच्म का विलोम स्थूल है सुच्मने छोटा या बहुत छोटा स्थूल बड़ा या विशालका है और हर्स का विलोम विशाद है तो दोस्तों ये था महत्वपूर विलोम सब्द का पहला भाग इसके हम अन्य भाग भी करेंगे आप इसका PDF प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन बाक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करके इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं आपको किसी अन्य शब्द के विलोम सब्द में कहीं कोई दिक्कत आती हो तो आप हमें बताइएगा कमेंट वाक्स में आप कमेंट करके बताइए कौन सा सब्द आपको नहीं आ रहा है उसका विलोम सब्द नहीं आ रहा है और आगे हमसे इसी प्रकार से जुड़े रहिए और भी अनि ग्यान वर्थक वीडियो के लिए ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार